नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अड्डा टू फोर सेवन में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट, मतलब सिक्सटीन ऑफ अप्रैल की most important news. Good morning, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई। आपके प्यार और मोहब्बत की वजह से कल हम लोगों ने फिर दोबारा ट्रेंडिंग में एक और रिकॉर्ड बना दिया। हम लोगों की इस महीने की अगर क्लास की बात करते हैं तो it is eleventh class. अभी तक ग्यारह क्लास हो चुके हैं जो कि यूट्यूब के ट्रेंडिंग में आ चुके हैं। Let's see कब तक ये आंकड़ा चलता रहता है, कब तक ये दौर चलता रहता है। I hope so वही चलता रहे, बट कोई दिक्कत नहीं। अपना फोकस बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करना, वो बेस्ट कंटेंट हम लोग प्रोवाइड करेंगे। तो आज के द हिंदू की भी न्यूज़ है, ओवरऑल मिला जुला सेशन रहेगा। अदर सोर्सेज से भी मैंने यहाँ पर <clears throat> news cover करी है, इवन इसके अलावा स्टैटिक पोर्शन में भी एड ऑन किया है। So guys, country, capital, currency, बहुत सारी चीजें रहेंगी, स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई। गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे। ठीक है, अब जरा देखते हैं। सबसे पहले मोटिवेशनल कोट की बात करें, बड़ा शानदार शब्द लिखे हुए हैं। अगर हारने से डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना। ये शायद शब्द सुनने में तो लग रहा है यार, हारने से डर लगता है, जीतने की इच्छा मत रखना, मतलब ऐसा क्या लॉजिक है। एक बात हमेशा याद रखिए, कॉमर्स का स्टूडेंट एक बेहतर चीज जानता हूं कि higher risk higher profit, lower risk lower profit. अगर जिंदगी में चवन्नियां ही गिननी है, अठन्नियां ही गिननी है तो कोई दिक्कत नहीं है, जितना मिल रहा है उतने में खुश रहिए, जितना मिल रहा है उतने में खुश रहिए। अगर मेरे भाई आसमान छूना है तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं यार रिस्क लेना पड़ेगा और मन से डर निकालना पड़ेगा कि अगर मैंने किया और नहीं हुआ। अगर यही सोचोगे तो कभी नहीं होगा मेरे भाई। हमेशा याद रखिए, कितने भी सक्सेसफुल पर्सन होंगे ना, वो कभी ना कभी गिरे होंगे। जितने भी सक्सेसफुल पर्सन है, कभी भी एक बार में किसी ने हिट नहीं किया, कभी भी एक बार में किसी ने हिट नहीं किया। अगर मैं अपना ही एग्जाम्पल दे लूं, अगर मैं पहली अपनी दो हज़ार सत्रह की मैं वीडियो निकाल कर देखता हूं तो मैं ऐसा लगूंगा बिल्कुल कि बिल्कुल आप लोग कहिएगा मैं यार ये कौन है, पतला दुबला सा बिना दाढ़ी का लड़का, ये क्या पढ़ाएगा। You will feel, क्योंकि यार जब स्टार्टिंग आप कोई भी काम करते हैं ना, वहां पर आपको पता चलता है यार ये बहुत टफ है, बट आप एक बार शुरू तो कर दीजिए मेरे दोस्त, हर टफ चीज आपके लिए आसान हो जाती है। तो याद रखना, अगर अंदर ही इच्छा मर गई ना मेरे दोस्त, कोई नहीं जिता सकता, कोई भी नहीं जिता सकता। अगर इस अंदर से इच्छा मर गई, अंदर जो आपकी एक विलिंगनेस है ना जीतने की, उसे बनाए रखिए। जीतने की जो विलिंगनेस है बनाए रखिए, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, बट मेरे दोस्त जीतेंगे जरूर, जरूर जीतेंगे और जरूर कामयाब होंगे। ठीक है, आगे बढ़े। I hope so चीजें समझ में आती होंगी, छोटे छोटे शब्द हैं, बट अगर एक दो तीन में भी अगर परिवर्तन ला दे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा यार एक चीज मैं आप लोगों को फिर मैं बता देता हूं, इस बैच में आप लोगों के लिए एनरोल कराना मैंडेटरी है। प्राइस मैंने इसी वजह से बहुत सस्ते रखा है, सेवन डबल नाइन है। और आप अगर कोड यूज करेंगे, एप्लीकेशन से परचेज करने पर कोड यूज करते हैं इसको वाई वन सिक्स एट को, तो ये थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट दिलाता है। बट अगर adda two four seven dot com से परचेज करते हैं तो ये आपको तीस परसेंट डिस्काउंट लगा। तीस परसेंट भी ये आपको पड़ेगा पांच सौ साठ रुपए का बैच, और दो महीने का है तो आप मानकर चलिए दो सौ अस्सी रुपए पर मंथ के हिसाब से हो गया, तो पांच सौ साठ का है। कि एक वॉरियर बैच है जिसमें कि मैं बैंकिंग को, फाइनेंशियल अवेयरनेस को बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा। छब्बीस क्लासेस में एक क्लास दो घंटे की रहेगी, बावन आवर्स का ये बैच रहेगा। सत्ताईस अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, दो से चार इसकी टाइमिंग है।
बट यार मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए Y one six eight code use करना। जो आपकी दिक्कत है inflation, budget, fiscal deficit, revenue deficit, primary deficit, बहुत सारी चीजें, current account, capital account, foreign trade, balance of payment account, बहुत कुछ मेरे भाई, गवर्नमेंट स्कीम, ये सारी चीजें इसी में डिस्कस की जाएंगी। तो जा सकते हैं adda two four seven dot com में, वहां से इसे परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा जीत है मैथ के लिए, दक्ष है आपके लिए, और उड़ान इंग्लिश के लिए वॉरियर मेरा, कोई भी बैच ले सकते हैं। Y one six eight code use करने पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। यही सेल है, थर्टी परसेंट का डिस्काउंट है, बट ऐप से परचेज करने पर एक्स्ट्रा पांच परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर इस कोड को यूज करेंगे वाई वन सिक्स एट। अब बढ़ते हैं दोस्त, ओहो आज बारह बजे G D P and G N P क्या होता है। यार आप लोगों ने बहुत ट्रिकी डेफिनेशन पढ़ी होंगी। आज बारह बजे के सेशन में जुड़िएगा। क्यों दूसरी संस्थाएं भारत की G D P growth rate forecast करती हैं, भारत में जी डी पी कौन कैलकुलेट करता है, और अगर वर्ल्ड बैंक I am F अगर जी डी पी भारत की फोरकास्ट कर रहा है, अनुमान लगा रहा है, तो उसका असर क्या पड़ता है। बहुत कुछ डिस्कस करेंगे आज बारह बजे के सेशन में। कल भी मेरे साथ सत्रह सौ अठारह सौ बच्चे आसपास जुड़े थे, मैंने defence exercise, military exercise discuss की थी। I hope आज भी मेरे साथ कम से कम इतना बच्चा जुड़े। अब बढ़ते हैं तो सबसे पहला सवाल, कौन सी राज्य सरकार मैं भी डिजिटल हूं नाम से एक डिजिटल साक्षरता अभियान शुरू करेगी? Which state government will launch digital literacy drive named I am also digital? भाई फटाफट से इसका आंसर दीजिए, किस राज्य सरकार ने इसे शुरू करने का डिसाइड किया है? भाई तीस सेकंड का halt. Okay so guys answer की बात यहां पर करते हैं। आंसर बनता है अपना option number two, Kerala state government. Kerala state government है I am also digital, I am also digital करके एक डिजिटल लिटरेसी ड्राइव लॉन्च किया है। केरल के गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान, इस बात को याद रखना। विजयमृतम सहचरी यहाँ के भाई, विजयमृतम सहचरी यहाँ की तो स्कीम है, यहाँ की क्या है स्कीम है, इतना याद रखना है। कर्नाटक की योजना है जन सेवक योजना, जन सेवक योजना कर्नाटक की है। आंध्र प्रदेश की मैंने कितनी सारी आपको बता दी है, अम्मा बोधी, ठीक है, रायतु बंधु, रायतु भरोसा, रायतु भरोसा, रायतु बंधु तो तेलंगाना की है। अगर रायतु बंधु लिखा आएगा तो it is Telangana, अगर रायतु भरोसा लिखा आएगा, रायतु भरोसा, ठीक है, तो ये किसकी आपका आंध्र प्रदेश की है। और कनुका स्कीम के अलावा बात करते हैं यार नेस्तनम योजना, ठीक है, नाडु नेडू प्रोग्राम, ये सारे वाहन मित्र, ये सारे आंध्र प्रदेश के हैं, तो आंध्र प्रदेश के। नेक्स्ट यार, कौन सी राज्य सरकार आवारा पशुओं को रखने के लिए इच्छुक किसानों को प्रतिमाह नौ सौ रुपए प्रदान करेगी? Which state government will provide nine hundred per month to farmers willing to keep stray cattle? मतलब अगर फार्मर्स स्ट्रे जितनी भी गांव है, स्ट्रे कैटल है, उनको अपने यहाँ पर जगह देते हैं, मतलब रखते हैं, उनके लिए शेल्टर्स वगैरह बनाते हैं, तो उसके लिए नौ सौ रुपए पर मंथ यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट देगी। इसका नाम है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार। यही राज्य सरकार है जिसने गौ कल्याण सेस लगाया था। गौ कल्याण सेस लगाने वाला स्टेट भी कौन सा है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ही है। मुख्यमंत्री का नाम है आदित्य योगीनाथ, या आदित्य योगीनाथ, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो आनंदीबेन पटेल हैं।
मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर लालजी टंडन। उत्तराखंड मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर बेबी रानी मौर्य। महाराष्ट्र ठाकरे साहब मुख्यमंत्री, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी। राजस्थान मुख्यमंत्री Ashok Gehlot, governor Kalraj Mishra, governor Kalraj Mishra. Next यार, किस देश के साथ भारत ने Negev seven point six two into fifty one millimetre light machine gun के लिए आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए का अनुबंध किया है? किस देश के साथ भारत ने अभी हाल ही में आठ सौ अस्सी करोड़ रुपीस का एक कॉन्ट्रैक्ट किया है? किस चीज के लिए? लाइट मशीन गन। कौन सी light machine gun? Negev seven point six two into five one M M की जो लाइट मशीन गन है उसके लिए समझौता किया गया। गाइस आंसर बनता है ये समझौता इजराइल के साथ किया गया। किसके साथ? इजराइल के साथ। अब जरा गौर फरमाइएगा, कल मैंने आपको युद्ध अभ्यास सारे बताए थे जिसमें ये बताए थे कि कौन सी एक्सरसाइज कहां पर हो रही है। जैसे यू एस ए का कौन कौन सा है युद्ध अभ्यास, वज्र प्रहार, कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप और मालाबार। मालाबार में जापान पार्टिसिपेट करता है, जापान, ठीक है। जापान की एक है सहयोग काइजन, सिन्यू मैत्री, धर्म गार्जियन। रशिया की इंदिरा और एक एविया इंदिरा। फ्रांस की थी शक्ति, वरुण और गरुड़। जापान की थी सिन्यू मैत्री, ठीक है, सहयोग काइजन, अच्छा सहयोग काइजन, सिन्यू मैत्री, सहयोग काइजन और धर्म गार्जियन, धर्म गार्जियन, ठीक है। इजराइल के साथ इंडिया ने एक और कॉन्ट्रैक्ट किया था स्पाइक मिसाइल के लिए। काहे के लिए? स्पाइक मिसाइल के लिए। इतना याद रखना, इतना नॉर्मल बनेगा। नेक्स्ट, किस वर्ष तक भारतीय रेल सभी ब्रॉड गेज ब्रॉड गेज मार्गों को, ब्रॉड गेज होता है, नैरो गेज होता है, दो लाइन के बीच का डिफरेंस यहां पर बोलते हैं तो ब्रॉड गेज गेज होता है। तो भाई यहां पर जो ब्रॉड गेज है ना, ब्रॉड गेज मार्गों का विद्युतीकरण कर देगी। By which year Indian Railway to electrify all broad gauge route? Guys answer option number one, दो हज़ार तेईस तक। कब तक? दो हज़ार तेईस तक जितने भी ब्रॉड गेज रूट है ना, ब्रॉड गेज रूट, उन सभी का इलेक्ट्रिफिकेशन कर दिया जाएगा। इतना क्लियर होना चाहिए। आज बारह बजे सेशन है, जी डी पी जी एन पी वाला आज बारह बजे का सेशन है। अब जरा गौर फरमाइएगा, <clears throat> railway minister कौन है? पीयूष गोयल। ये रेलवे मिनिस्ट्री देख रहे हैं, इसके अलावा वाणिज्य मंत्रालय भी देख रहे हैं, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री। इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अभी फिफ्टीथ एनुअल मीटिंग रही थी, कहां पर रही थी? दावोस में। वहां पर इंडियन डेलीगेशन को रिप्रेजेंट किया था। किन्होंने किया था? नाम बनता है यहां पर पीयूष गोयल ने, पीयूष गोयल ने किया था। इसी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में दीपिका पादुकोण को क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इतना याद रखना, ठीक है, इतना क्लियर होना चाहिए। दिसंबर दो हज़ार तेईस, दिसंबर दो हज़ार तेईस इसका डेडलाइन रखी गई, दिसंबर दो हज़ार तेईस। नेक्स्ट, ट्राइफेड ने आदिवासी उद्यमियों को प्रौद्योगिकी लाने के लिए टेक फॉर ट्राइबल्स कार्यक्रम शुरू किया। TRIFED has launched tech for tribals programme to bring technology to bring technology to tribal entrepreneurs. मतलब आदिवासी उद्यमियों के लिए प्रौद्योगिकी लाने के लिए टेक फॉर ट्राइबल्स कार्यक्रम शुरू किया गया ट्राइफेड के द्वारा। ट्राइफेड का मुख्यालय कहां पर है? आंसर बनता है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, इसे याद रखना यार, एक नंबर पूछा जाता है और पूछा जा भी चुका है कि where is the headquarter of TRIFED. TRIFED का मुख्यालय कहां पर है? तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में। कहां पर दोस्तों? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट, किस वर्ष में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि व्यापार पोर्टल ई नाम लॉन्च किया है? In which year prime minister Narendra Modi has launch agricultural trading portal e NAM? कल इसने अपने चार वर्ष कंप्लीट कर लिए, मतलब कल क्या चौदह तारीख को इसने अपने चार वर्ष कंप्लीट कर लिए थे। आंसर यहां पर बनता है फोर्टीन अप्रैल दो हज़ार सोलह को, मतलब चौदह अप्रैल दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कृषि व्यापार पोर्टल ई नाम का लॉन्च ई नाम को लॉन्च किया था। अब यहां पर देखना, insurance regulatory development authority of India I R D A I, I R D A I इसकी स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। नाबार्ड की स्थापना हुई थी, नाबार्ड की। अब यहां पर दो ईयर हैं, एक में एन एच बी की स्थापना हुई थी, एक में सिडबी की स्थापना हुई थी। अब आप ढूंढिएगा सिडबी की स्थापना कब हुई। अब देखना समझना, क्या सर ये बैंक के फॉर्मेशन ईयर पूछे जाते हैं? मेरा आंसर बनता है नो, बट कंडीशन, अगर कोई भी स्पेशलाइज्ड बैंक है लाइक नेशनल हाउसिंग बैंक जो हाउसिंग के लिए लोन देता है, small industry development bank of India SIDBI, जैसा कि NABARD national bank for agriculture rural development, तो इनके फाउंडेशन ईयर पूछे जाते हैं, इनके पूछे जाते हैं, इनके आपको याद रखने हैं कि भाई एन एच बी कब बना था, सिडबी कब बना था, नाबार्ड कब बना था, तो इनके फाउंडेशन ईयर या हम यूं कह सकते हैं फॉर्मेशन का ईयर या फॉर्मेशन की डेट आपको पता होनी चाहिए। छोटी छोटी चीजें। नाबार्ड की स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, डन है मेरे भाई, बारह जुलाई। सेकंड अप्रैल बच्चे बता रहे हैं सिडबी की स्थापना हुई थी, small industry development bank of India की। ओके बहुत बढ़िया, दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को सिडबी की स्थापना हुई थी। ओके <clears throat> बहुत बढ़िया। और मतलब कहने का लॉजिक यह है कि भाई उन्नीस सौ अट्ठासी को नेशनल हाउसिंग बैंक की हुई थी, ये कहना चाह रहे हैं आप लोग। <coughs> सी जी एल में आया था इस बार, भाई आता है यार, आता, मानो अपने भाई की बात को, ये पूछा जाता है। अभी उत्तराखंड के एग्जाम में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का पूछा गया था। भाई ये जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय संस्था और जो स्पेशलाइज्ड बैंक है इनके पूछे जाते हैं, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। बहुत बढ़िया मेरे भाई। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, किस आई I T ने कोविड नाइनटीन से संक्रमित रोगियों की जांच के लिए एक डिजिटल स्टेथोस्कोप स्टेथोस्कोप आयुसिंक विकसित किया है? Which I I T has developed digital stethoscope AyuSynk to check patient who are infected with COVID nineteen? Answer बनेगा I I T Bombay. I I T Bombay ने आयुसिंक डेवलप किया है। अब आई I T Gandhinagar, Guwahati, Delhi, देखो ये इन दोनों ने, ये अभी मैंने आपको एक चीज बताई थी, कि आई I T Guwahati और दिल्ली ने एक समझौता किया है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ स्पेस टेक्नोलॉजी सेल को बनाने के लिए। स्पेस टेक्नोलॉजी सेल को बनाने के लिए इसरो के साथ आई I T Guwahati और आई I T Delhi ने समझौता किया है। ठीक है, एक प्रोजेक्ट आइजैक है जो अभी लॉन्च किया गया रिसेंटली और it is launch by the it is launch by the I I T Gandhinagar. It I I T Gandhinagar. ये यार एक एक चीज पता होनी चाहिए आप लोगों को, ये तो छोटी छोटी चीजें, ये तो आप लोगों को पता होनी चाहिए इसको तो भाई कौन सा प्रोजेक्ट कहाँ लॉन्च किया गया है, कौन सा आई I T ने कौन सी एप्लीकेशन बना रहा है, इस तरीके के जितने भी है ना आपके पास कंपाइलेशन होना चाहिए। एक ही पेज पे सारा आई I T का डेटा लिखते चलिए। नेक्स्ट, वर्तमान वैधानिक तरलता अनुपात क्या है? What is current statutory liquidity ratio? एक बात समझिएगा, ये कुछ रेट मैंने आपको कल बताए थे। रेपो रेट अभी एट प्रेजेंट चल रहा है four point four percent, reverse repo rate it is four point zero percent reverse repo rate, bank rate four point six five percent, marginal standing facility four point six five percent, four point six five percent. इसके अलावा दोस्त C R R cash reserve ratio it is now three point zero percent, three percent, ठीक है, and S L R eighteen percent, eighteen percent. तो स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो सांविधिक तरलता अनुपात कितना है, अठारह परसेंट पर आ गया है। आप लोग आर बी आई की वेबसाइट पे जाएंगे तो now it is updated, it is now eighteen percent. अब ये अठारह eighteen point two five percent था, two point two five reduce हुआ और ये अठारह परसेंट पर आ गया है। क्लियर है? नेक्स्ट यार, I am F के विश्व आर्थिक आउटलुक के अनुसार वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? According to I M F, according to I M F World Economic Outlook, World Economic Outlook release कौन कर रहा है? I am F release कर रहा है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम का पार्ट बनता है। रिपोर्ट कौन रिलीज करता है? World economic outlook I M F, ठीक है, विश्व आर्थिक आउटलुक I am F. इसके अनुसार इंडिया का जो जी डी पी है, gross domestic product G D P, सकल घरेलू उत्पाद की जो वृद्धि दर है, G D P growth rate is estimated to be what percent in the financial year twenty twenty one। मतलब कहने का लॉजिक है कि I am F के अनुसार वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में भारत की जो सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर है वो कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? आंसर बनेगा it is one point nine percent, one point nine percent याद रखना दोस्त, वन पॉइंट नाइन परसेंट। अभी तक कितनी G D P growth rate forecast हो चुकी है, किन्होंने किन किन ने कर दी है, जरा उस पर गौर फरमा लेते हैं। वर्ल्ड बैंक ने किया है क्वेश्चन मार्क, आप लोग बताइए कितना है। I am F का है मेरे भाई वन पॉइंट नाइन परसेंट, ठीक है। United Nation ESCAP four point eight percent, A D B four point zero percent, CRISIL CRISIL it is three point five percent, ठीक है। इकरा नहीं, Moody Moody Investor Service Moody Investor Service ये two point five percent, ICRA two point zero percent, two point zero percent. Clear है, बहुत बढ़िया। वर्ल्ड बैंक का कहना वन पॉइंट फाइव से लेके टू पॉइंट एट परसेंट तक रहने का अनुमान है, वन पॉइंट फाइव से टू पॉइंट एट परसेंट। अब ये आपकी क्लियर है ये वाली पूरी लिस्ट, इसे लिख लो यार, अपने पास इस लिस्ट को बनाकर चलो। अब आपको नेक्स्ट टाइम क्या करना पड़ेगा, जब कभी भी कोई आएगी तो इसकी ग्रोथ रेट को काटना पड़ेगा, नेक्स्ट लिखना पड़ेगा, ग्रोथ रेट को काटना पड़ेगा, नेक्स्ट लिखना पड़ेगा, काटना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, काटना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, काटना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा मेरे भाई कि बार बार आपको डेटा अपडेट करना पड़े। आपको सिर्फ भाई जो बदल रहा है, जो अभी रिसेंट में चेंज करता है, सिर्फ उसका चेंज करना है। तो आपके पास खुद ब खुद अपडेटेड लिस्ट बनती रहेगी, अपडेटेड लिस्ट खुद बनती रहेगी। तो खुद से एक बना लीजिए, एक पेपर ले लीजिए, उस पेपर पर जितनी भी संस्थाएं जो भाई इनका अनुमान लगाती हैं सकल घरेलू उत्पाद का, उसको लिखते चलिए, खुद ब खुद भी मेंटेन करते चलिए, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट यार रट लिए, बहुत बढ़िया। किस राज्य का वार्षिक फसल उत्सव विशु जो कि साबरीमाला मंदिर में मनाया गया है? Which state annual harvest festival Vishu was celebrated at Sabarimala temple? Meghalaya के तो भाई शिलोंग में रहा था चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल। और मिजोरम की बात करें, मुख्यमंत्री का नाम जोरमथंगा है। और यार एक चीज और है, जोरमथंगा और गवर्नर का नाम है पी एस श्रीधरन पिल्लई। यार चापचरकूट फेस्टिवल कहाँ का यार? चापचरकूट फेस्टिवल ये कोई बताएगा? उड़ीसा रिलेटेड, केरल रिलेटेड, असम। तो यहां पर वैसे मेरा आंसर बनेगा केरल। क्या आंसर बनेगा? केरल। केरल स्टेट का जो एनुअल हार्वेस्ट फेस्टिवल है विशु, ये आपका साबरीमाला टेम्पल में मनाया गया था, ठीक है। उड़ीसा रिलेटेड याद रखना है, मो परिवार, मो सरकार, अब तो रट गया यार ये वाला, मो प्रतिभा, मो प्रतिभा, ठीक है, मो जीवन, ये सारी योजनाएं कहां की हैं? यहीं की हैं, उड़ीसा की है। और अरुंधति और अभिनंदन कहां की? असम की। असम के गुवाहाटी में, असम के गुवाहाटी में third Khelo India youth games रहे थे। कहां पर? असम के गुवाहाटी में। और उड़ीसा के कटक में और भुवनेश्वर में, उड़ीसा के कटक में और भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर में ओपनिंग कटक में हुई थी, क्लोजिंग भुवनेश्वर में हुई थी। और यहां पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स रहे थे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का फर्स्ट एडिशन था जो कि यहां पर ऑर्गेनाइज किया गया था। क्लियर है? पसंद आ रहा तो लाइक कर देना यार। कल एक बच्चे ने बोला सर बार बार मत बोला करिए, इरिटेट होते हैं, तो मैं नहीं बोला करूंगा। मैं एक बार शुरू में बोलूंगा, एक बार बीच में बोलूंगा, एक बार एंड में बोलूंगा, ठीक है। इतना तो चलेगा तुम लोगों को याद दिलाने के लिए। तो आने से पहले लाइक कर देना, जाने से पहले लाइक कर देना और बीच बीच में एक बार लाइक कर देना, ठीक है। आगे चले। चापचरकूट फेस्टिवल कहाँ का है? मिजोरम का। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे भाई, चापचरकूट फेस्टिवल मिजोरम का। इसकी मैं एक लिस्ट दे दूंगा आप लोगों को। आज एक डे की लिस्ट लेकर आया हूं अप्रैल की, मैं एक दिन आपको पूरे उसकी भी दे दूंगा, मतलब कौन कौन से फेस्टिवल कहां कहां पर मनाए गए। किस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपनी रणनीतिक बैंक इंश्योरेंस साझेदारी के विस्तार की घोषणा की है? Which bank has announced the extension of its स्ट्रेटेजिक बैंक का इंश्योरेंस पार्टनरशिप, या यूं कहें जो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ एक बैंक ने अपना बैंक का इंश्योरेंस एग्रीमेंट कर रखा था उसको एक्सटेंड कर दिया। आंसर बनता है दोस्त, इसका नाम है यस बैंक। यस बैंक ने किया है। यस बैंक के जो एम डी एंड सी ई ओ है इनका नाम है Prashant Kumar. Prashant Kumar is a M D and C E O, M D and C E O of Yes Bank. ये यस बैंक के एम डी और सी ई ओ हैं, इसे याद रखना है, इसे याद रखना है दोस्त, ठीक है। नेक्स्ट, किस शहर में एम्स ने भारत की पहली दूरस्थ स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली स्थापित की है? In which city AIIMS set up India's first remote health monitoring system? It is set up in Rishikesh. इसे कहां सेटअप किया गया है? इसे ऋषिकेश में सेटअप किया गया। कहां पर मेरे भाई? ऋषिकेश में। और ऋषिकेश में ही एक ग्लास सस्पेंशन ब्रिज बनाया जा रहा है, अपने तरीके का पहला है। भोपाल आईफा अवार्ड होस्ट करेगा, भोपाल और इंदौर, इसके साथ एक और है यहां पर इंदौर है, ठीक है। इंदौर और भोपाल दोनों ही आईफा अवार्ड को होस्ट करेंगे। एक चीज और याद रखना कि F I H International Hockey Federation जो हॉकी वर्ल्ड कप है, हॉकी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस है पुरुषों वाला, दो हज़ार तेरह से तेईस है पुरुषों वाला, इसे उड़ीसा में आयोजित किया जा रहा है। और उड़ीसा में ये कहां पर होगा? एक भुवनेश्वर में होगा, दूसरा राउरकेला में, भुवनेश्वर और राउरकेला में। पटना में अरुण जेटली जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। Arun Jaitley ji, former finance minister Arun Jaitley ji की प्रतिमा का अनावरण कहां किया गया था? और पटना में किया गया था, ठीक है। ये इतना क्लियर होना चाहिए भाई, इतना सभी के। अरुण जेटली स्टेडियम कहां पर है? अरुण जेटली स्टेडियम में दिल्ली में है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, आपको इंटरलिंक करके चलनी पड़ेंगी। एक और चीज मैं बता देता हूं, हमेशा मैं रिवाइज कराता हूं, पद्म विभूषण अवार्ड। पद्म विभूषण अवार्ड कुल मिलाकर सात लोगों को दिया गया है, लेकिन जो लोग मर गए हैं उनको दिया गया, उनमें ये इन सातों में से चार है। मतलब एक शब्द यूज किया जाता है मरणोपरांत, मतलब पोस्ट्यूमसली कुल मिलाकर चार लोगों को दिया गया। उसमें अरुण जेटली हैं, सुषमा स्वराज जी हैं, अरुण जेटली जी, सुषमा स्वराज जी, जॉर्ज फर्नांडिस और इनके अलावा एक है विश्वेश्वर तीर्थ स्वामी जी, ठीक है। अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, जॉर्ज फर्नांडिस, गर्लफ्रेंड नहीं है, जॉर्ज फर्नांडिस हैं, और विश्वेश्वर तीर्थ स्वामी जी, इन चार लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया मरणोपरांत। इनके अलावा बाकी के तीन बचते हैं, तीन में नाम निकल कर आता है यहाँ पर एमसी मैरीकॉम का। एमसी मैरीकॉम के अलावा आता है प्रविंद प्रविंद जुग नहीं अनिरुद्ध जुगनौत, अनिरुद्ध जुगनौत का, और एक नाम और है यार, एक नाम कौन सा है, एक नाम कौन सा है, एमसी मैरीकॉम, अनिरुद्ध जुगनौत, एक नाम और यार, एक नाम चुन्नूलाल मिश्र, यही भूल जाता हूं यार, चुन्नूलाल मिश्र, इनको दिया गया है, ठीक है। इतना क्लियर होना चाहिए सभी के। अब डन यार, नेक्स्ट आगे। कॉमेडियन टिम ब्रूक टेलर का निधन कोरोना वायरस के कारण हुआ, वह किस देश से है? Comedian Tim Brooke Taylor has passed away due to corona virus, he is from which country? तो भाई देखो, he is from U K, वो कहां से? यूके से है। कहां से? यूके से है मेरे भाई। यूके के साथ भी इंडिया की तीन एक्सरसाइज होती है, कल ही मैंने आपको बताया था। एक होती है अजय वॉरियर, अजय वॉरियर, इसके अलावा एक होती है यहां पर आपकी अजय वॉरियर कॉनकन, और एक इंद्रधनुष, ठीक है, याद रखना। कतर के साथ एक एक्सरसाइज होती है, कोई बताएगा जहर अल बहर, ठीक है, जहर जहर अल बहर करके एक एक्सरसाइज है, ये पढ़ लेना, इसके साथ होती है। सिंगापुर के साथ भी तीन एक्सरसाइज होती हैं। अग्नि वॉरियर एक नंबर में आता है, एस एस सी में आया था इस बार, तो एस एस सी में क्वेश्चन आए थे, अभी तक बैंक में आते थे, अब तक एस एस सी में भी क्वेश्चन आ रहे हैं इससे। अग्नि वॉरियर, सिम्बैक्स, और एक रहती बोल्ड कुरुक्षेत्र, ठीक है, बोल्ड कुरुक्षेत्र, ये आपको याद रखनी है। ओमान के साथ नसीम अल बहर, नसीम अल बहर, कोई यू ए ई का बता दो मेरे भाई, यू ए ई के साथ कौन सी होती है? नसीम अल बहर एक एक्सरसाइज और होती है यार, नसीम अल बहर हो गया। ओमान के साथ कौन कौन सी है? अजय वॉरियर, कौन कौन, इंद्रधनुष यू के यार, ओमान के साथ भूल रहा हूं यार। नसीम अल बहर थी अल नागा, अल नागा, और एक ईस्टर्न ब्रिज, ईस्टर्न ब्रिज। कल का बारह बजे का सेशन जिन्होंने देखा होगा उनको याद हो गया होगा। जहर अल बहर, ओके, जहर जहर अल बहर भाई ये ये तो कतर के साथ है, डन यार, ये हो चुकी है अभी रिसेंटली हुई है इंडिया की। जहर अल बहर कतर के साथ। यू ए ई के साथ कौन सी यार? यू ए ई के साथ इंडिया की कौन सी है? ओके, नेटिव फ्यूरी तो वो यू एस ए यू ए ई यार। ईस्टर्न ब्रिज, ईस्टर्न ब्रिज भाई ओमान के साथ है ना। अपडेटेड लिस्ट मैं कल ले आऊंगा, अपडेटेड पूरी लिस्ट वेन्यू के साथ ले आऊंगा मेरे भाई, ठीक है। Okay, Al Naga, Eastern Bridge, Roar of the Sea, okay, उसे शायद दहाड़ करके था हिंदी में जिसे बोलते हैं। ओमान के साथ अल नागा, ईस्टर्न ब्रिज, अल बहर। यार मैं यू ए ई के साथ पूछ रहा हूं यार। डेजर्ट ईगल बहुत शानदार है, डेजर्ट ईगल, ये आंसर आया, डेजर्ट ईगल, डेजर्ट ईगल, ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। डेजर्ट ईगल जो है वो यू ए ई के साथ भारत की एक एक्सरसाइज है। नेक्स्ट यार, <clears throat> थोड़ी देर के लिए जरा एक पूरी इस लिस्ट को पढ़ना, मैं अपने को हाइड कर रहा हूं, इस लिस्ट को जरा पढ़ते हैं, इस लिस्ट पे फोकस करते हैं और डेज को आज ही हम लोग याद करेंगे। जैसे प्लीज गाइज फोकस करना, ये ना सोचना मैं खुद कर लूंगा, नहीं कर पाओगे आप, नहीं कर पाओगे, ठीक है। एक अप्रैल को उत्कल दिवस आता है, उत्कल दिवस मतलब Odisha day, foundation year of Odisha एक अप्रैल को आता है। दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस, वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया जाता है। अभी पढ़ा रहा हूं, अभी याद भी कराऊंगा। अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे, ये चार अप्रैल को आता है। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय चेतना दिवस या इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, ये आपका पांच अप्रैल को आता है। और इसी दिन पांच अप्रैल को एक और डे आता है, नेशनल मैरीटाइम डे, राष्ट्रीय समुद्री दिवस, राष्ट्रीय समुद्री दिवस। और एक होता है वर्ल्ड मैरीटाइम डे, ये second Thursday of second Thursday of September observe किया जाता है। और सितंबर का सेकंड जो थर्सडे रहा है वो आपका ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को रहेगा दो हज़ार बीस में। दो हज़ार बीस में कब आएगा? चौबीस सितंबर को। छह अप्रैल को आता है विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, International Day of Sports for Development and Peace, ये छह अप्रैल को ऑब्जर्व होता है।
सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस, इसी की थीम रही थी support nurses and midwives, support nurses and midwives. Next दस अप्रैल को वर्ल्ड होम्योपैथी डे, विश्व होम्योपैथी दिवस दस अप्रैल को। ग्यारह अप्रैल को नेशनल सेफ मदरहुड डे आता है, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस। और बारह अप्रैल को international day of human space flight, अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस मनाया जाता है। I hope so guys इतनी चीजें आपके क्लियर होंगी। एक और लिस्ट आपके पास है, फॉन्ट फॉन्ट भी बड़ा है, I hope so visible भी होगा, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा प्लीज मेरे भाई। ओके अच्छा, सेकंड नहीं लास्ट को आता है, अरे भैया माफ करना, लास्ट थर्सडे, चलो ठीक है, तुम लोग जग रहे हो ना, बहुत बढ़िया। लास्ट थर्सडे ऑफ सितंबर, ठीक है, मान गए मेरे भाई, मान गए मान गए मान गए मान गए, ठीक है। लास्ट थर्सडे ऑफ सितंबर, ठीक है, इसे काट देना, सेकंड नहीं है, it is last Thursday of September. World maritime day जो ऑब्जर्व किया जाता है लास्ट थर्सडे ऑफ सितंबर, और चौबीस सितंबर को इस वर्ष आ रहा है। बहुत बढ़िया यार। ओके, अभी मैं आगे एक बार और रिवाइज कराऊंगा क्योंकि अभी एक डे और पढ़ाऊंगा तो उसमें हम लोग रिवाइज करेंगे। हेडिंग मार्च लिखा हुआ है भाई, ये गलती से एक्चुअल में मैं लिस्ट जब कंपाइल कर रहा था तो वहां गड़बड़ रह गया। अप्रैल लिख लो इसे, ठीक है, अप्रैल लिख लो, ये अप्रैल का है यार, खुद बना रहा हूं ना तो यार वो मार्च का अप्रैल लिखना भूल गया था मैं ऐसे। अब चलो आगे बढ़ते हैं, कल आएंगे तो कल हम लोग और इस पर अप्रैल लिख कर लाएंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यार। आज मैं जो स्कीम लेकर आया हूं ये स्टेट चेंज है। कल हम लोगों ने अलग स्टेट की स्कीम पढ़ी थी, आज हम लोग अलग स्टेट की स्कीम पढ़ रहे हैं। एक नंबर में स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम आती है इसलिए अब जरा गौर फरमाइएगा। कर्नाटक स्टेट की स्कीम है जन सेवक, ये तो रट गया है, अपने को याद हो गया। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की स्कीम है, एक का नाम है C M A P S, C M apprenticeship promotion scheme. ये आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अप्रेंटिस अप्रेंटिसशिप स्कीम किसने लॉन्च करी है, तो ये करी है आपकी उत्तर प्रदेश ने। दूसरी युवा स्कीम भी किसने करी है, उत्तर प्रदेश ने। एक और करके करिए, सतरंग करके ये करिए एक और योजना, कोई बता सकता है उसका नाम क्या है। तीसरी इसकी है मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला सुमंगला योजना, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, कन्या सुमंगला योजना, इतना याद रखिए, ठीक है। मुख्यमंत्री तो याद रहेगा, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री तो है ही है। कन्या सुमंगला योजना किसकी है, ये उत्तर प्रदेश की है। इसके अलावा कृषक दुर्घटना कल्याण योजना भी उत्तर प्रदेश की। तो कौन कौन सी रही, अप्रेंटिसशिप स्कीम इसकी है, युवा स्कीम इसकी है, एक एक नंबर में आता है, प्लीज याद रखना है मेरे भाई। अप्रेंटिसशिप स्कीम हो गई, युवा स्कीम इसकी हो गई, और इसके अलावा कन्या सुमंगला योजना हो गई, सतरंग कौशल, इसका नाम है सतरंग कौशल। तीन स्कीम एक साथ लॉन्च की गई है, तीनों स्कीम में एक एक नाम ये है, एक सतरंग कौशल थी, एक युवा और ये अप्रेंटिसशिप स्कीम। ये तीन स्कीम अभी हाल ही के पिछले महीने से पिछले महीने की स्कीम, ये तीनों लॉन्च की गई उत्तर प्रदेश के द्वारा। इसके अलावा कन्या सुमंगला योजना है और कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, कन्या सुमंगला योजना और कृषक दुर्घटना कल्याण योजना। I hope so guys clear होगा यहां तक सारी चीजें, कौन से स्टेट की कौन सी स्कीम है क्लियर। अटल कैंटीन मजदूर, अटल मजदूर कैंटीन ये हरियाणा की है।
यार मैं गौर देखो दो चीजें मैं अभी कंटिन्यू नहीं कर पाया हूं। एक गवर्नमेंट स्कीम, बच्चे कह रहे थे सर आपने इसे हॉल्ट कर दिया, नहीं यार मैं इसे ऐड करूंगा, मुझे वक्त दीजिए, क्योंकि इस वीक में मेरे सैटरडे तक मेरी चार पेड क्लासेस हैं वो वाइंड अप हो जाएंगी। चार पेड क्लासेस मेरी वाइंड अप हो जाएंगी, समझ सकते हो ना। चार पेड क्लासेस वाइंड अप होने के बाद मेरे पे इनफ टाइम होगा कि मैं इस वाले सेशन पे और काम कर पाऊं। अभी जो कंटेंट दे रहा हूं, सोचिए मैं कुल मिलाकर छह क्लासेस ले रहा हूं, उसके बाद आपको इतना सॉलिड कंटेंट दे रहा हूं। जब सोचिए मेरे पास दो क्लासेस और कम हो जाएंगी, फिर उतना वक्त होगा तो मैं क्या करूंगा। तो आपके लिए और चीजें एड ऑन हो जाएंगी मंडे ऑनवर्ड्स। अभी मंडे तक थोड़ा हम लोग जो कंटेंट अभी तक मिल रहा है इस पर फोकस होकर चलते हैं, ठीक है। इसके बाद गवर्नमेंट स्कीम मैं डेली बेसिस पे ऐड करूंगा आपके लिए, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि हम लोग डेली बेसिस में इसमें ऐड करते रहेंगे, परेशान मत होइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यार, आज की वन लाइनर न्यूज में आते हैं। देखो, Heritage Foundation published its twenty sixth annual edition of the economic, ये कीवर्ड बना, इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी। अब भाई हर तरीके के मामले में प्रेस फ्रीडम इंडेक्स होती है, इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स होती है, तो economic freedom index twenty twenty release किया गया and it is release by Heritage Foundation. इसे हेरिटेज फाउंडेशन रिलीज किया। इसमें इंडिया की जो रैंक है, India has been ranked one twenty, मतलब भारत को एक सौ बीसवां स्थान दिया गया है। सिंगापुर ने इस इंडेक्स को फिर दोबारा से टॉप किया है। सिंगापुर ने फिर दोबारा से नहीं, पहली बार सिंगापुर ने टॉप किया है। हेरिटेज फाउंडेशन ने आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बीस के अपने छब्बीसवें वार्षिक संस्करण को प्रकाशित किया और भारत को एक सौ बीसवें स्थान पर, जबकि सिंगापुर को पहली बार सूचकांक में शीर्ष स्थान दिया गया है। सिंगापुर इसमें पहली बार शीर्ष स्थान पर रहा है, इतना क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा अभी एक पहली बार फर्स्ट टाइम वर्ल्ड नहीं मतलब सोशल मोबिलिटी इंडेक्स रिलीज किया। कौन सा सोशल मोबिलिटी इंडेक्स रिलीज किया and it is release by World Economic Forum, इसे डब्ल्यू ई एफ ने रिलीज किया था। इसमें इंडिया की रैंक है सेवेंटी सिक्स्थ, इंडिया किस नंबर पे? सेवेंटी सिक्स्थ नंबर पे है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में। इसको याद रखना यार, ये एक नंबर में पूछा जाएगा। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में इंडिया की रैंक क्या है? हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? हंगर इंडेक्स एक सौ दो, एक सौ दोवें स्थान पर है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में एक सौ बारहवें स्थान पर है। किड्स राइट इंडेक्स में इंडिया एक सौ सत्रहवें स्थान पर है, एक सौ सत्रह, वन वन सेवेंथ रैंक पे। वर्ल्ड बैंक के ease of doing business ranking में इंडिया सिक्सटी थर्ड प्लेस पे है। ये सब पता होना चाहिए यार, एक एक नंबर में आता है यार। इंडेक्स वर्ल्ड बैंक का ईज ऑफ डूइंग में sixty third, kids right index एक सौ सत्रह, ह्यूमन मतलब ये हंगर इंडेक्स में एक सौ दो, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में एक सौ बारह और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया कितने नंबर पे? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पूछ रहा हूं यार। ओके, बहुत बढ़िया। हंगर में एक सौ दो है, one twenty ninth, one twenty ninth gender में ना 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 ना, हंगर में एक सौ दो है। देखो कंफ्यूजन कितना है।
ओके, H D I में इंडिया एक सौ उनतीसवें प्लेस पे, एक सौ उनतीसवें प्लेस पे एच डी आई में। अब एक और रैंकिंग आई थी अभी हाल ही में, देखो बहुत अलग तरीके से पूछ रहा हूं, इसमें इंडिया के एक सौ चवालीसवें स्थान पर है। अब उल्टा, अभी तक देखो एग्जामिनर तो सीधा पूछेगा, बट मैं थोड़ा उल्टा पूछ रहा हूं जिससे याद रहे। एक सौ चवालीसवें स्थान पर, वन फोर्टी फोर्थ, अभी हाल का ये वाला वन फोर्टी फोर्थ प्लेस पे इंडिया किस इंडेक्स में, किस रैंकिंग में, किस रैंकिंग में मेरे भाई, किस रैंकिंग में, फटाफट से बताइए मेरे को। ओके, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स बहुत बढ़िया, ये भी बहुत बढ़िया। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया एटी फोर्थ प्लेस पे है और जापान ने टॉप किया। It is updated, it is updated, ठीक है। ओके, ईज ऑफ डूइंग में सिक्सटी थर्ड, हैप्पीनेस इंडेक्स में बहुत बढ़िया, हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया किस नंबर पे, एक सौ चवालीसवें स्थान पर, यह भी याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़े दोस्त, नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखते हैं। <clears throat> Manpreet Singh Pawar and Rani Rampal, Rani Rampal have won the Hockey India Dhruv Batra Player of the Year Award for twenty nineteen for men and women respectively। मतलब मनप्रीत सिंह पवार को Dhruv Batra Player of the Year Award twenty nineteen दिया गया पुरुषों के लिए, और Dhruv Batra Player of the Year Award twenty nineteen दिया गया महिलाओं के लिए, किनको, रानी रामपाल को। दोनों ही नाम आपको याद रखने हैं, दोनों ही एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं कि ध्रुव बत्रा जो अवार्ड दिया गया, Dhruv Batra Player of the Year Award men's किसको दिया गया, वुमेन्स किसको दिया गया है, ठीक है मेरे भाई। रानी रामपाल अभी न्यूज में रही थी किसी वजह से, ये फर्स्ट वुमेन बनी है, फर्स्ट हॉकी प्लेयर बनी थी, फर्स्ट हॉकी प्लेयर। कोई बता सकता है किस वजह से न्यूज में रही थी? एग्जैक्ट मैं भी भूल रहा हूं इसे। First hockey player Padma Shri awardee Rani Rampal, first hockey player in a world, जिनको कि अभी हाल ही में World Game Athlete of the Year चुना गया है। ओके, रानी रामपाल जो है ना, देखो यार ये बहुत इंटरेस्टिंग है रानी रामपाल वाला, world world games athlete of the year, athlete of the year ये कौन चुनी गई है? रानी रामपाल। और रानी रामपाल की बात करें, फर्स्ट एवर प्लेयर हैं स्पोर्ट्स से जिनको कि इसमें यहां पर इस हॉकी से चुना गया है, first ever hockey player to win the World Games Athlete of the Year. Clear यार, इस शब्द को याद रखना। फर्स्ट या Indian hockey superstar Rani become the first ever hockey player to win the World Games Athlete of the Year twenty nineteen. Clear है, World Games Athlete of the Year, please यार याद रखना, सौ परसेंट एग्जाम में किसी ना किसी में जरूर पूछा है, किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। Next, India has joined Indian Ocean Commission. India ने क्या किया है, अभी इंडियन ओशियन कमीशन को ज्वाइन कर लिया है, आई ओ सी, और ये आई ओ सी का फिफ्थ ऑब्जर्वर बन गया है, ठीक है। इंडिया इसका क्या बन गया, फिफ्थ ऑब्जर्वर बन गया। अब एग्जाम में आ सकता है कि कौन सा देश यहां पर फिफ्थ ऑब्जर्वर बना है इंडियन ओशियन कमीशन का, तो इंडियन ओशियन कमीशन का जो फिफ्थ ऑब्जर्वर बना है वो अपना इंडिया बना है। आपके लिए होमवर्क छोड़कर जा रहा हूं कि इंडियन ओशियन एसोसिएशन जो है इंडियन ओशियन एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहां पर है, ये कब बना था, ये सारी चीजें। और इसके अलावा और कौन कौन से ऑब्जर्वर है, जैसे मुझे जहां तक याद है इसमें एक चाइना भी ऑब्जर्वर है, इसमें रशिया भी ऑब्जर्वर है। अगर आप लोग बता पाएंगे ढूंढ के आराम से। यार एक चीज जो मैं मिस करता हूं वो ये है कि कमेंट बॉक्स में इंटरेक्शन बहुत कम रहता है बच्चों का। एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करना स्टार्ट करिए, वहां पर बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनके जवाब मैं नहीं दे पाता due to lack of time. तो कोशिश किया करिए एक दूसरे से आप इंटरेक्शन करें, कमेंट बॉक्स में आंसर किया करिए, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर किया करें, कौन कहाँ किसे कहाँ मिल जाए पता नहीं ना, तो मेरा कमेंट बॉक्स में आंसर करते रहा करिए, बड़े बड़े अच्छे अच्छे आंसर रहते हैं वहां पर, ठीक है। तो सी ओ आई की बात करते हैं, इंडियन ओशियन कमीशन की बात करें यहाँ पर, तो इसकी स्थापना जो हुई थी it is nineteen eighty two, Port Louis में मॉरिशस में ये फाउंड हुआ था। मेंबर कंट्रीज में आते हैं और भी इसके बारे में कल हम लोग डिटेल में देखेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ इतना याद रखिए कि आई ओ सी का फिफ्थ ऑब्जर्वर कंट्री कौन सा बना है, तो यहां पर आंसर बनता है दोस्त इंडिया। नेक्स्ट, <coughs> कोई दोहराया नहीं है यार इसमें कि एक देश का लीडर जहां पर कोरोना की वजह से उसे पता है कि दो से ढाई लाख मौत होनी है, और दो से ढाई लाख मौत मतलब बहुत बड़ी चीज होती है, तो ऐसे में उनका तिल मिलाना कोई ज्यादा ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बेकार हो। तो इन्होंने, इनका नाम है डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ने W H O World Health Organization को क्रिटिसाइज किया है और कहा है कि ये डिस्पैरिटी कर रहे हैं, ये असमानता कर रहे हैं, चाइना का एग्जैक्ट डेटा नहीं बता रहे हैं। इसके अलावा ये यू एस ये यूं कहें कोरोना वायरस जो अभी महामारी आई इसको रोकने में बिल्कुल नाकाम है, इसलिए इन्होंने यू एस ने अपनी जो फंडिंग है डब्ल्यू एच ओ को बिल्कुल फ्रीज कर दी है। अब ये यूएसए यूएसए जो है डब्ल्यू एच ओ में कुछ भी फंडिंग नहीं करेगा। U S freezes W H O funding over corona virus crisis, Trump alleges severe mismanagement. Trump ने यहां पर कहा है कि बहुत भाई मिसमैनेजमेंट देखने को मिला है, जिस वजह से ये पूरी फंडिंग यहां पर रोकी गई है, ठीक है। अब जरा देखना कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मैं आप लोगों को बता देता हूं। W H World Health Organization, पहले पढ़ लेते हैं न्यूज को फिर जरा। U S President Donald Trump has announced to stop U S funding for World Health Organization. अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के लिए अमेरिकी फंडिंग को रोकने की घोषणा की है। तो सवाल यही बनेगा कि इस देश ने भाई अभी फंडिंग रोक दी है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को, तो आंसर बनता है अमेरिका ने। किसने दोस्त? अमेरिका ने। अब जरा कुछ चीजें देखना। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, seventh of April nineteen forty eight is establishment year of W H O. सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को इसका गठन हुआ। इसी सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है, वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड है। कहां पर? जिनेवा स्विट्जरलैंड। और टेड्रोस अदानोम इसके सेक्रेटरी जनरल है। टेड्रोस टेड्रोस अदानोम इसके सेक्रेटरी जनरल है। और जिस देश से आते हैं उस देश का नाम है इथोपिया, ठीक है, इथोपिया। ये इथोपिया से आते हैं। कौन यहाँ पर? Tedros Adhanom. Ethiopia की कैपिटल है एडिस अबाबा, एडिस अबाबा, और करेंसी यहां पर बिर चलती है। तो एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन रिलेटेड जितने फैक्ट आप याद कर सकते हो उतने याद करके चलिए, टिप्स पे पता होने चाहिए, इतने फैक्ट तो टिप्स पे पता होने चाहिए। नेक्स्ट यार, Russian firm to donate two million to P M CARES fund. यार दोस्त जरा यहां पर समझना, <clears throat> अभी तक कंट्रीब्यूशन था वो हम लोग कर रहे थे या हम जैसे नागरिक कर रहे थे। अब पीएम केयर फंड में in a first such donation of its kind, इस तरीके का ये पहला डोनेशन है, इस तरीके का ये पहला डोनेशन है जो रशिया की state owned defence export company है, डिफेंस एक्सपोर्ट कंपनी, इसका नाम है रोसोबोरन एक्सपोर्ट। भाई देख लो, Russia's defence export company, Russia's defence export company Rosoboron Export has committed two million to P M CARES fund. इन्होंने पंद्रह पॉइंट तीन करोड़ रुपए पीएम केयर फंड में दिए हैं। रूस की निर्यात कंपनी, रक्षा निर्यात कंपनी रोसोबोरन बोरेन एक्सपोर्ट ने एक्सपोर्ट ने दो million dollar P M के cares cares fund, it is care fund, P M care fund, P M care fund के लिए प्रतिबद्ध किया है। या यूं कहें अभी हाल ही में रोसोबोरन रोसोबोरन एक्सपोर्ट ने क्या किया है कि टू बिलियन का कंट्रीब्यूशन दिया पीएम केयर फंड में। सवाल उठता है कि रोसोबोरन एक्सपोर्ट ये किस देश की एक डिफेंस एक्सपोर्ट कंपनी है, तो आंसर बनता है रशिया। क्लियर है? या किस कंपनी ने टू मिलियन, किस विदेशी कंपनी ने या किस किस डिफेंस एक्सपोर्ट कंपनी ने, किस डिफेंस एक्सपोर्ट कंपनी ने पीएम केयर फंड में टू मिलियन यूएस डॉलर का अभी कंट्रीब्यूशन दिया है, तो गाइस आंसर बनेगा यहां पर रोसोबोरन एक्सपोर्ट। क्लियर है यहां तक सारी चीजें? ये क्लियर होना चाहिए, इंपॉर्टेंट बनेगा। रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को, करेंसी रूबल रूबल। और दिमित्री मेदवेदेव यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, इन्होंने रिजाइन दे दिया है। अब वहां के प्राइम मिनिस्टर कौन है कोई बता सकता है? अब वहां के प्राइम मिनिस्टर कौन है कोई बता सकता है? और व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर पुतिन वहां के प्रेसिडेंट है। <coughs> व्लादिमीर पुतिन वहां के प्रेसिडेंट है। आंसर करेगा दोस्त, इतना याद रखना आप लोगों को। अच्छा एक चीज सुनोगे, लाइक नहीं बोलना, सब्सक्राइब तो कर दो। तुम लोग भूल जाते हो चैनल को सब्सक्राइब करना, जितने नए बच्चे आते चैनल को सब्सक्राइब करते रहा करो, ठीक है। अब जरा सुनना, रशिया के साथ एक्सरसाइज भी होती है, दोनों लिख लेना, इंदिरा और एक एविया इंदिरा। जो ये इंदिरा एक्सरसाइज है ना, इसकी ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हुई थी अभी, ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हुई थी झांसी के पास बबीना है वहां पर, एक साथ हुई थी ये पुणे में और गोवा में। कल ही मैंने बताया था आपको कि जो इंदिरा एक्सरसाइज है ये झांसी के पास बबीना में हुई थी, पुणे में हुई थी और गोवा में हुई थी। क्लियर है? Dmitry Mushkin, I don't know कौन सी मुश्किन, दिमित्री, आराम से ढूंढ लेना फिर मेरे को आंसर कर देना, आराम से ढूंढने के बाद आंसर करना। नेक्स्ट यार, तो द हिंदू की जितनी न्यूज मैंने ऐड कर दी है मेरे भाई। एग्रीकल्चरल मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने लॉन्च किया है all India agri transport call centre. भैया गौर फरमाइएगा, भाई ने बहुत बढ़िया काम किया है। All India agri transport call centre, अखिल भारतीय अखिल भारतीय कृषि परिवहन कॉल सेंटर का शुभारंभ किया गया और इसका शुभारंभ किन्होंने किया है? आंसर बनता है नरेंद्र सिंह तोमर ने, नरेंद्र सिंह तोमर ने। और ये कहां पर किया है? नई दिल्ली में किया गया। ये तो कीवर्ड है, एग्जाम में यही आएगा कि All India Agri Transport Call Centre को लॉन्च कहां पर किया गया है? ये नई दिल्ली में किया गया। किनके द्वारा किया गया? नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया। ये अपने एग्रीकल्चर मिनिस्टर, कृषि मंत्री हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर, पूरी लाइन बनती है, agriculture and farmer welfare minister है। इसके अलावा रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर है, ठीक है, प्लस इसके अलावा पंचायती राज मिनिस्टर भी हैं। तीन मंत्रालय देख रहे हैं, agriculture, farmer welfare ministry, rural development ministry, Panchayati Raj ministry. और इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है यह है मुरैना, मध्य प्रदेश। पहले इससे पहले जब चुनाव जीते थे तब ग्वालियर से जीते थे, बट इस बार ग्वालियर से ना खड़े होकर मुरैना से खड़े हुए, वहां से भी जीत गए। मुरैना मध्य प्रदेश इनका निर्वाचन क्षेत्र बनता है। क्लियर। और एक चीज याद रखना कि एग्रीकल्चर, इरिगेशन, रूरल डेवलपमेंट के लिए बजट में एलोकेशन किया गया two point eight three lakh crore का, और इसमें से भी one point six zero lakh crore rupees किए गए एग्रीकल्चर इरिगेशन के लिए, और one point two three lakh crore rupees जो किए गए हैं रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज के लिए। ये एग्रीकल्चर, इरिगेशन और अलाइड एक्टिविटीज के लिए रहा था। प्लस एक और चीज, पंद्रह लाख करोड़ रुपए का एग्रीकल्चरल क्रेडिट का टारगेट है वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए। तो बजट भाई दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए आया तो उसके लिए ये फंड अलोकेट किया गया सारा का सारा, और इसमें पंद्रह लाख करोड़ का एग्रीकल्चरल क्रेडिट का टारगेट भी रखा गया है। I hope so guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी। नेक्स्ट यार, World Art Day is celebrated globally on fifteenth of April every year to promote the development, diffusion and enjoyment of art. कला के विकास, प्रसार, आनंद को बढ़ावा देने के लिए हर साल पंद्रह अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया जाता है। आप लोगों को पता ही यार, कल मैंने कितनी शानदार पेंटिंग बनाई थी और मेरी आर्ट के बारे में यार you know very well कि कितनी बेहतर है। इतने सारे अवार्ड्स के लिए मुझे नॉमिनेट किया गया, फिर भी मैं नहीं जाता क्योंकि मैं कहता हूँ यार नहीं यार, मतलब पढ़ा नहीं मेरे लिए सफिशिएंट। पिकासो तक यार इतने बड़े बड़े लोग हैं जो मेरे को बोलते हैं, मैं बट फिर भी नहीं आर्ट आर्ट वर्ट के लिए जाता, क्योंकि कहता हूँ यार मेरे नहीं, मेरे दोस्त मेरे भाई लोगों के लिए मैंने इस वाले प्रोफेशन को छोड़ रखा, मैं सिर्फ टीचिंग करूंगा, मैं और कुछ नहीं करूंगा। तो इसी के लिए ना मेरे भाई World Art Day, World Art Day आपका फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को प्रत्येक वर्ष ऑब्जर्व किया जाता है, याद रखना। वर्ल्ड आर्ट डे कब मनाते हैं? पंद्रह अप्रैल को हम लोग वर्ल्ड आर्ट डे मनाते हैं, इसे याद रखना, ठीक है। वर्ल्ड आर्ट डे या विश्व विश्व कला दिवस हम लोग कब मनाते हैं? पंद्रह अप्रैल को मनाते हैं। अब जरा फटाफट से एक चीज रिवाइज कर लेते हैं कि वर्ल्ड आर्ट, अब मैं तुम लोगों को मजाक ही लगता है यहाँ यार, मतलब तुम समझ रहे हो ना, इतनी मेहनत करने के बाद किडनी की जगह फेफड़े पहुंच जाते, फेफड़े की जगह किडनी पहुंच जाती, फिर आपस में टकराने लगते हैं, तुम्हें पता है सब चीजें हैं। उसके बाद यार आर्ट वार्ट करना it is a tough time, और इस टफ टाइम में यार मैं एक्स्ट्रा एक्टिविटीज में थोड़ा पार्टिसिपेट कम कर रहा हूँ, ठीक है। खाना वाना गोलगप्पे वगैरह तक सही है, आगे आगे चीजों में नहीं। अब जरा समझना, अप्रैल रिलेटेड डेज को जरा फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, अप्रैल वाले सारे डेज को रिवाइज कर लेते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं क्योंकि ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। एक अप्रैल को कौन सा डे आया था? उत्कल दिवस।
एक अप्रैल को आया था उत्कल दिवस, या जिसको आप लोग उड़ीसा डे के रूप में जानते हैं। ठीक है भाई, प्लीज यार चौधरी मत बनना चाहे चौधरी के भाई, नहीं सर हमें तो याद हम खुद कर लेंगे, नहीं कर पाओगे, आ जाओ। ठीक है, उत्कल दिवस उड़ीसा डे एक अप्रैल को आता है। दो अप्रैल को आता है World Autism Awareness Day, World Autism Awareness Day, ठीक है, world autism awareness day. Hindi वाले खुश हो जाओ, पहले हिंदी में दे दिया मैंने। और चार अप्रैल को कौन सा डे आता है दोस्त? International Mine Awareness Day, Mine Awareness Day आता है आपका चार अप्रैल को। पांच अप्रैल को आता है अपना National Maritime Day, National Maritime Day. और जो दोस्त वर्ल्ड मैरीटाइम डे है ये आपका last Thursday of September, last Thursday of September observe किया जाता है। पांच अप्रैल को ही हम लोग एक डे और मनाते हैं, International Conscience Day. Conscience Day आता है आपका पांच अप्रैल को, इतना याद रखना। इंटरनेशनल कॉन्साइंस डे कब आता है? पांच अप्रैल को आता है। क्लियर है? देखो एक अप्रैल को रहा उत्कल दिवस उड़ीसा डे, दो अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, चार अप्रैल को International Mine Awareness Day, International Mine Awareness Day, पांच अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे या इंटरनेशनल कॉन्साइंस डे, और World Maritime Day last Thursday of September observe करते हैं। छह अप्रैल को आया था वर्ल्ड डे या International Day of Sports, International Day of Sports for Development and Peace, International Day of Sports for Development and Peace. सात अप्रैल को कौन सा डे आता है? World Health Day, World Health Day. फिर इसके बाद हम लोगों ने देखा था दस अप्रैल को World Homeopathy Day, World Homeopathy Day रहा था, वर्ल्ड होम्योपैथी डे। ग्यारह अप्रैल को हम लोगों ने देखा था दोस्त एक डे आया था नेशनल सेफ मदरहुड डे, ठीक है, राष्ट्रीय मातृत्व दिवस था, नेशनल सेफ मदरहुड डे रहा था। फिर बारह अप्रैल को हम लोगों ने एक और डे देखा था, ये था International Human Space Flight Day, International Human Space Flight Day. इतना क्लियर है मेरे भाई? इतना सभी के क्लियर है सारी चीजें? सेवन वर्ल्ड, दस को भाई होम्योपैथी डे रहा, सात को वर्ल्ड हेल्थ डे रहा, सात को वर्ल्ड हेल्थ डे रहा था, दस को होम्योपैथी डे रहा था, ओके। बारह को रहा था अपना, ओए होए ओए होए ओए होए, कौन सा डे था मेरे भाई? नेशनल सेफ मदरहुड डे, ये ग्यारह को था यार, ग्यारह को था। मैं तुम यार मतलब ऐसे सोच रहे हो, ग्यारह को था National Safe Motherhood Day, Safe Motherhood Day, okay. और बारह को रहा था ह्यूमन स्पेस फ्लाइट डे। बहुत बढ़िया। टीचिंग भी एक आर्ट है, हाँ वो तो आप लोगों को हंसाने के लिए, टीचिंग भी एक आर्ट है। अरे वाह, धन्यवाद यार, ये तो पता ही नहीं था, ये परम सुख की प्राप्ति हुई है अभी हमें। ठीक है, अब आगे बढ़ते नेक्स्ट देखते हैं। नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन, ये कल के द हिंदू की न्यूज है। National Sports Federation of India has announced that it will host the Asian Boxing Championship for men and women in November December this year. देखो अभी भी वेन्यू फाइनलाइज नहीं हुआ, वेन्यू अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है। और दोस्त एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप, ये सवाल है कि होस्ट कौन करेगा, तो आंसर बनता है इसे अपना प्यारा भारत होस्ट करेगा। Asian Boxing Championship for men as well as women, Asian Boxing Championship या यूं कहें कि एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप पुरुषों और महिलाओं के लिए, इसे कौन होस्ट करेगा, तो आंसर बनता है it will be hosted by India, इसे इंडिया होस्ट करेगा। क्लियर है दोस्त, इसे कौन होस्ट करेगा? इसे इंडिया होस्ट करेगा। अब सवाल आया कि which country will host the Asian Boxing Championship for men and women, answer बनता है इसे इंडिया होस्ट करेगा। अब जरा समझना, आईबा चैंपियनशिप होने वाली है, New edition of AIBA championship, इसे कौन होस्ट कर रहा है? तो रशिया इसे होस्ट करने जा रहा है। दो हज़ार बीस का ही है। न्यू जो अभी edition of AIBA boxing championship है, आईबा बॉक्सिंग से रिलेटेड है, ये कौन होस्ट करेगा? रशिया होस्ट करेगा। तो एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज पर फोकस करके चलिएगा, एग्जाम में कहां से भी सवाल उठ सकता है। नेक्स्ट यार, Asian Development Bank has increased the size of its COVID nineteen response package to twenty billion U S dollar. Asia Vikas bank ने अपने Covid nineteen response package response package का आकार बढ़ाकर बीस बिलियन कर दिया है। तो भाई अलग अलग है, वर्ल्ड बैंक, I am F, सब मतलब वर्ल्ड बैंक, ए डी बी, इसके अलावा यूरोपियन काउंसिल, ई यू, भाई सभी लोग कहीं ना कहीं पैकेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो उसमें जो ए डी बी ने पैकेज है उसको बढ़ा दिया, अराउंड ये पहले सिक्स बिलियन के आसपास था, अब इसे ट्वेंटी बिलियन यहाँ पर कर दिया है। मैंने काम मेरे काम की चीज बनती कितना पैकेज हो गया, तब ट्वेंटी बिलियन का यहाँ पर कोविड नाइनटीन के लिए रिस्पॉन्स पैकेज कर दिया गया, किसके द्वारा? एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। ए डी बी रिलेटेड देखिए कुछ चीजें इंपॉर्टेंट बनती हैं, जैसे कि बहुत इंपॉर्टेंट यहां पर बनेगा दोस्त कि ए डी बी में कुल मिलाकर कितने देश सदस्य हैं, तो अड़सठ देश सदस्य हैं, और अड़सठवां जो है it is new, ये न्यू अड़सठवां देश है। इसकी कैपिटल अलोफी है, अलोफी अलोफी करेंसी यहां पर डॉलर चलती है। मेट्रो मनीला फिलीपींस इसका हेडक्वार्टर है, Mandaluyong Metro Manila Philippines, Mandaluyong Metro Manila Philippines इसका हेडक्वार्टर है। अरे भाई धन्यवाद, चार हजार प्लस बच्चे, तहे दिल से शुक्रिया यार, तुम लोग हो ना तो गले लगा लो अपने भाई बहनों को। मैंने कहा यार भाई क्या बात है, इतना प्यार देने के लिए। कंसिस्टेंट आप लोग रोज मेरे साथ जुड़ रहे हैं, चार हजार चार हजार चार हजार, यार स्क्रीनशॉट खींच के मेरे को सेंड कर देना जहां पर जैसे भी आप मेरे साथ जुड़े हुए। गूगल कर लेना मेरे को आशीष गौतम, आज गूगल करके देखना आशीष गौतम सर मिलता हूँ नहीं मिलता हूँ। भगवान की दुआ से थोड़ा बहुत नाम वाम हो गया मेरे भाई, तो गूगल पे आने लगा हूँ मैं भी, तो सेंड वेंड कर देना मेरे भाई मेरे को, ठीक है, सेंड वेंड कर देना, इसका स्क्रीनशॉट खींच के चार हजार वाला रख लूंगा, यादें ताजा रहेंगी। इसके अलावा याद रखना मसत सुगु, मसत सुगु असकावा, मसत सुगु असकावा, ये यार दोस्त क्या बने हैं, ये प्रेसिडेंट बने हैं ए डी बी के, ए डी बी के प्रेसिडेंट बने, और ये दसवें नंबर के प्रेसिडेंट है, ये जापान से है। एक गुजारिश है, जितने बच्चे यार इस सेशन को रिकॉर्डेड देखते हैं, मंडे को मैं सोच रहा हूं कि पांच हजार कम से कम बच्चा आना चाहिए, कम से कम पांच हजार, पांच हजार रुपए नहीं यार, पांच हजार बच्चे आने चाहिए यहाँ पर, मेरे छोटे मोटे भाई यहाँ पर पांच हजार आने चाहिए, गोलू मोलू पतलू, ठीक है। सभी लोगों से मेरी गुजारिश है, जितने भी रिकॉर्डेड देखते हैं मंडे को भाई लाइव जुड़ने की कोशिश करेगा। तुम्हारे भाई का एक टारगेट है कि फाइव थाउजेंड मंडे को लाइव रहे, I hope so आप उस टारगेट को कंप्लीट करने में मदद करेंगे। आज वक्त है थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, आराम से तीन चार दिन आइए, रिकॉर्डेड देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और मंडे को यार लाइव जरूर जुड़िएगा, मंडे में हम लोग कोशिश करेंगे पांच हजार बच्चे कम से कम जुड़े। तो जो रिकॉर्डेड देखे प्लीज यार सुबह सात बजे सिर्फ मंडे के लिए जरूर आना एक बार, रिकॉर्ड बनाने में क्या जा रहा है। नेक्स्ट यार, Goa has become the first state to use Ayurveda to COVID nineteen patient. यार ये बहुत अच्छी न्यूज है, गोवा कोविड नाइनटीन रोगियों के लिए आयुर्वेद का उपयोग करने वाला पहला राज्य बन गया है। तो ये है सवाल, कौन सा राज्य कौन सा राज्य कोविड नाइनटीन के लिए आयुर्वेद का प्रयोग करने वाला पहला राज्य बन गया? तो दोस्त आंसर बनता है गोवा। गोवा के मुख्यमंत्री का नाम है प्रमोद सावंत, प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। यहाँ पर नेशनल स्पोर्ट्स गेम्स रहेंगे, नेशनल गेम्स रहेंगे। और इसका जो ऑफिशियल मैस्कॉट है it is Ruby Gula, Ruby Gula, Ruby Gula इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है। क्लियर है? <clears throat> और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यार, Tour de France now start on twenty ninth August. ये भी आज की द हिंदू की न्यूज है। वर्ल्ड की जो मोस्ट फेमस साइकिलिंग रेस है टूर दे फ्रांस। अब सवाल बन सकता है Tour de France is related to which sport? Tour de France किस खेल से संबंधित है? तो ये साइकिलिंग से संबंधित है, ठीक है। टूर दे फ्रांस वर्ल्ड की most famous cycling race Tour de France has been postponed in the wake of corona virus pandemic. विश्व की सबसे प्रसिद्ध या लोकप्रिय cycle race Tour de France को कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर स्थगित कर दिया गया है। तो टूर दे फ्रांस ये एक साइकिलिंग रेस है, इसे भी स्थगित किया गया। अब फ्रांस रिलेटेड कुछ फैक्ट याद रखने हैं आप लोगों को। इमैनुअल मैक्रॉन, इमैनुअल मैक्रॉन यहां के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। फ्रांस की स्पेस एजेंसी का नाम है सी एन ई एस। ये एग्जाम में आया था, एग्जाम में आया था, बी एड का ये एग्जाम था, उसमें पूछा गया था। और ये भी एग्जाम में आया था जैक्सा कहां की स्पेस एजेंसी, तो ये जापान की स्पेस एजेंसी। जैसे इंडिया की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है, Indian Space Research Organisation ISRO है, वैसे ही C N E S is a space agency of France और जापान की स्पेस एजेंसी का नाम है JAXA. I hope so guys इतनी क्लियर, इतनी चीजें क्लियर होनी चाहिए। इसके साथ भारत की जो एक्सरसाइज होती है वो है शक्ति वरुण और गरुड़, शक्ति वरुण और गरुड़। एक और इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा, फ्रांस के पेरिस में हेडक्वार्टर कौन कौन से हैं? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर एफ ए टी एफ का, इसके अलावा यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, ठीक है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर और यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी आपका फ्रांस के पेरिस में। और जितने भी आपको पता है, जितने भी आपको पता है आराम से मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिएगा, आराम से मेरे भाई मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिएगा, ठीक है, <clears throat> जब वीडियो कंप्लीट हो जाए। Next, Google has launched nearby spot under the Google Pay to assist users to find local stores. Google ने स्थानीय स्टोर खोजने के लिए, मतलब क्या है ना, ग्रोसरी रिलेटेड या ग्रोसरी जितनी भी है सामान, जो एसेंशियल गुड्स हैं, जो आवश्यक वस्तुएं हैं, उन सभी के लिए क्या किया है इन्होंने, गूगल ने अपने गूगल पे में, अंडर the Google पे एक नियर बाई स्पॉट लॉन्च कर दिया, ऐड कर दिया, इंटीग्रेट कर दिया है, जिससे क्या होगा कि ये लोकल स्टोर्स को फाइंड करने में असिस्ट करेगा। तो गूगल ने स्थानीय स्टोर खोजने के लिए उपयोगकर्ताओं की सहायता करने के लिए गूगल पे के तहत एक नियर बाई स्पॉट लॉन्च किया है। तो नियर बाई स्पॉट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ये गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया। इतना याद रखना दोस्त, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, इतना इंपॉर्टेंट बनेगा। सारे हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट लिस्ट दे दीजिए। हाँ यार, तुमको मैं उंगली पकड़ाता हूँ, तुम तो मेरे यार कंधे पे बैठ जाते हो। है सर, चलिए सर, चलिए सर, चलिए सर, कोई दिक्कत नहीं, दे दूंगा यार, तुम्हारा भाई बहुत बड़ा दिल रखता है यार, ठीक है, दे देगा, टेंशन ना लो। मंडे से सारी चीजें ऑन मिलती रहेंगी, उससे पहले ही दे दूंगा यार मैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
Jharkhand hospitals has deployed cobot cobot robotics. अब है कि यार देखो, इससे बेहतर इनिशिएटिव कुछ नहीं है। जैसे कि अगर वॉर होती है तो अनमैन्ड एरियल व्हीकल जो होते हैं जिसमें कि मानव की आवश्यकता नहीं होती, वो बहुत काम के होते हैं। वैसे ही अगर कोविड नाइनटीन कोई ऐसी बीमारी जो कि भाई आपको बहुत जल्दी इन्फेक्टेड, मतलब उससे जल्दी लोग इन्फेक्टेड होते हैं, छूने पर मात्र से भी हो रही है वो, तो ये सारी चीज़ें, तो इसलिए ऐसे में अगर रोबोट का यूज किया जाए तो बहुत बेहतर है। तो झारखंड हॉस्पिटल्स ने डिप्लॉय किया है वहां पर कोबोट रोबोटिक्स रोबोट को to serve food medicine to COVID nineteen patient without human intervention. Jharkhand के अस्पतालों ने मानव हस्तक्षेप के बिना कोविड नाइनटीन रोगियों को भोजन दवा परोसने के लिए कोबोट रोबोटिक्स रोबोट तैनात किए हैं। तो सवाल यही बनेगा कि कोबोट रोबोटिक्स रोबोट तैनात करने वाले स्टेट का नाम क्या है? झारखंड है। और झारखंड के मुख्यमंत्री का नाम है हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? हेमंत सोरेन है। और यहाँ के गवर्नर है द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू यहाँ के गवर्नर है। I hope so guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, यहां तक सारी चीजें पसंद आ रहा है लाइक कर दो यार। देखो आज आप लोगों के दुआ से, आप लोगों के प्यार की मोहब्बत की वजह से, माता पिता के आशीर्वाद से, भगवान के आशीर्वाद से और हमारे अनिल सर के सपोर्ट, सुशील सर के सपोर्ट से भाई आज हम लोग बयालीस सौ प्लस चल रहे हैं। तो यार ये खुद में बहुत बेहतर चीज़ है कि ऐसे वक्त में भी आप लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और ट्रस्ट बनाए रखे हैं। तो guys please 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 maximum जितना लाइक कर सकते हैं। अब देखो लास्ट में बोल रहा हूँ भाई, जिन्होंने मुझे डांटा था उनके लिए मैं बोल रहा हूँ भाई माफ़ कर देना, ठीक है। तो भाई लाइक करने के लिए लास्ट बोल रहा हूँ कि अगर वो आदत से बाज आता नहीं, तो आज वैसे मैंने तीन चार बार कम बोला है, जितना मैं रोज बोलता हूँ उससे तो कम ही बोला है। तो फटाफट फटाफट थोड़ा थोड़ा लाइक कर दो, थोड़ा थोड़ा लाइक कर दो जल्दी से, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो आज का अपना स्टेट वेस्ट बंगाल है। वेस्ट बंगाल भाई आज प्लीज स्टैटिक तक जुड़िएगा, एंड वाले सेशन को आप मिस करते हो, थोड़ा मत मिस करिए, ठीक है, मिस मत करिए। लास्ट अपन लोग डिस्कस कर रहे हैं आज वेस्ट बंगाल, कल स्टेट बदल जाएगा आपका। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को वेस्ट बंगाल बना था, कम से कम इसे याद कराना, इसलिए मैं इसे मैक्सिमम टाइम रखता हूँ। कोलकाता यहाँ की भाई, कोलकाता यहाँ का क्या है, कैपिटल है। लार्जेस्ट सिटी कोलकाता है। ममता बनर्जी मुख्यमंत्री हैं। लेजिस्लेचर यूनिकैमरल, मतलब कुल मिलाकर दो सौ पचानवे सीट है यहाँ की। यहाँ पर मतलब विधानसभा की सीटें कितनी है, दो सौ पचानवे है। जगदीप धनखड़ गवर्नर है। ऑफिशियल लैंग्वेज बंगाली और इंग्लिश है। तेईस यहाँ के डिस्ट्रिक्ट हैं। लोकसभा सीट बयालीस है, राज्यसभा सीट यहाँ पर सोलह है। इन स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर करता है। अगर आप देखते हैं तो ये रहा वेस्ट बंगाल। अगर कंट्रीज वाइज बात करें तो नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। अगर कंट्री स्टेट में हम लोग जाते हैं तो ये उड़ीसा, उड़ीसा के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। ये वाला पार्ट झारखंड के साथ, ये बिहार के साथ, ये सिक्किम के साथ और ये वाला पार्ट असम के साथ। तो नंबर ऑफ स्टेट पूछ लिए जाते हैं, तो कुल मिलाकर ये पांच स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। गोरुमारा, बक्सा, न्यूरा वैली, सिंगली सिंगलीला, जल्दापारा, सुंदरबन और मयूर झरना, ये सारे के सारे नेशनल पार्क हैं। बल्लभपुर, महानंदा, चपरामारी, बेतुदहारी, सेंचल, रमना बगान, सजनाखाली, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। काती, गंभीरा, धाली, जतरा, बाउल, मरसिया, महल और कीर्तन, ये सारे फोक डांस हैं आपके वेस्ट बंगाल के, वेस्ट बंगाल के।
अब जरा देखना, आप लोगों ने कहा था हिंदी में भी लेकर आएगा, तो हिंदी में भी है ये। आर्थिक सहायक और विकास संगठन O E C D, O E C D Organisation for Economic Cooperation and Development, स्थापित हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में, एस्टेब्लिश्ड हुआ पेरिस फ्रांस। देखो इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ है, फ्रांस के पेरिस में ही है। एंजल गुरियर पांचवें नंबर के ये इसके महासचिव हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं और ये मैक्सिको से आते हैं। सदस्य देशों की बात करें मेंबर कंट्रीज की, तो कुल मिलाकर छत्तीस देश इसके सदस्य हैं। आज देखिए देश बदल दिए गए हैं। बुर्किना फासो की कैपिटल है ओगाडुगु, करेंसी यहां पर इको चलती है। बुरुंडी कैपिटल एक गितेगा, करेंसी फ्रैंक है। देखो एक ही रूल यूज करना, triple C rule, country capital currency, कोई दूसरा रूल यूज नहीं करेंगे। जितने बच्चे नए जुड़े उनके लिए मैं बताना चाहूंगा ट्रिपल सी रूल है क्या। कंट्री की कैपिटल करेंसी पैरेलल याद करेंगे, अलग अलग नहीं करेंगे। आप अलग अलग करते हो भूल जाते हो कौन किसका है, भाई जो जिसका उसके पास रहने दीजिए, किसी को मत अलग करिए। तो बुरुंडी की capital Gitega, currency eco, Burundi Gitega eco, Cambodia Phnom Penh riel, Cameroon Yaounde franc, Canada Ottawa dollar. फिर दोबारा सुनिएगा, बुर्किना फासो भाई बेहुदा है बट यही काम करेगा, ट्रिपल सी रूल। डेढ़ सौ से ज्यादा मुझे याद है और मुझे कंटिन्यू रख के से आपको भी डेढ़ सौ प्लस याद करानी है। Burkina Faso Ouagadougou eco, Burundi Gitega franc, Cambodia Phnom Penh riel, Cameroon Yaounde franc और कनाडा ओटवा डॉलर। भाई दिन में चार पांच बार पढ़िए, खाली वक्त है, मम्मी पापा से पूछते रहिए, खुद उनको पढ़ाते रहिए बैठाल के कि बच्चों को पढ़ाई घर में बैठ के जितने भी है ना सब पे एक्सपेरिमेंट करिए, तुम लोग भी एक्सपेरिमेंट करके याद करते रहो। नेक्स्ट यार, आज डेज हम लोग दिसंबर के भी रिवाइज करेंगे। दिसंबर एक को आता है वर्ल्ड एड्स डे, दिसंबर एक को ही आता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का रेजिंग डे, और दो हज़ार उन्नीस में जो मनाया गया था वो फिफ्टी फिफ्थ रेजिंग डे था, तो अपने को याद रखना है। अब नेक्स्ट वाला दो हज़ार बीस वाला, ठीक है, दो दिसंबर को कौन कौन से डे आते हैं? वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे और नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे। हम लोग एक दिसंबर ही पढ़कर चलते हैं, बाकी का कल रिवाइज करेंगे, ठीक है। आप लोग अपने हैंड से पढ़ना, वर्ल्ड एड्स डे ज्यादा हो जाएगा नहीं तो। बी एस एफ का रेजिंग डे एक दिसंबर को आता है। आंध्र प्रदेश की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी? कौंदिया, कोरिंगा, कृष्णा, कोलेरू, नैलापट्टू, कंबल कोंडा। असम की पोबीतोरा, बूरा चपोरी, चक्रशिला, लाउकोबा, गर्म पानी। ये इसी फ्लो में मुझे याद है, इसी फ्लो में आपको याद करनी है। अरुणाचल प्रदेश की दिबंग, कमलंग, काने, पखुई, मेहाओ, ठीक है। छत्तीसगढ़ की पमेदा, बैरमगढ़, बरना बपारा और गोमर्दा छत्तीसगढ़ की है। बिहार की भीमबंद, कैमूर, विक्रमशिला, गगेंटिक डॉल्फिन, राजगीर, कन्वर लेक, ये सारी आपकी बिहार राज्य की हैं। गोवा की भगवान महावीर मोल्लेम नेशनल पार्क, गुजरात का Gir forest black buck marine Vansda national park, Haryana का सुल्तानपुर कालेश्वर नेशनल पार्क और हिमाचल प्रदेश का great Himalayan Pin valley, Indra Killa, Khirganga, Simbalbara, ये सारे नेशनल पार्क आपके कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। इसी फ्लो में याद करना, दोस्त ने क्रॉस क्वेश्चन करिए एक दूसरे से, भाई अपने ग्रुप में शेयर करिए, इसी तरीके से आपको याद रखना है। नेक्स्ट यार, ये हम लोगों ने एशियन गेम्स कल कर लिए थे। आज देखिए दो हज़ार बाईस का कॉमनवेल्थ गेम बर्मिंघम इंग्लैंड में होगा। दो हज़ार तेईस का rugby world cup France host करेगा। दो हज़ार बाईस का वुमेन्स का F I H hockey world cup ये स्पेन और नीदरलैंड होस्ट करेगा दो हज़ार बाईस में। और दो हज़ार तेईस वाला international hockey federation hockey world cup India host करेगा और ये उड़ीसा में रहेगा। I hope so guys clear होगा। अब भाई लास्ट में मैं आपसे बस इतना कहूंगा, सेशन पसंद आए तो प्लीज यार, लास्ट में बोल रहा हूँ यार, आप लोग फिर डांटना नहीं आप लोग, ठीक है।
सेशन पसंद है तो प्लीज यार लाइक कर देना। यार एक चीज और इंपॉर्टेंट, आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार चैनल को, जो मुझे देखने को मिल रहा है इतने बच्चे आ रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। सब्सक्राइब करने से, बेल आइकन पर प्रेस करने से आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा कौन सी क्लास कब होती है। तो प्लीज अपने वैल्यूएबल कमेंट शेयर करिए, लाइक करिए और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है दोस्त। ये रहे बाकी हमारे सारे प्लेटफॉर्म, आप लोग देख सकते हैं। आप लोगों की वजह से, प्यार मोहब्बत की वजह से ताबड़तोड़ बैटिंग चली रही है। आज बारह बजे मेरे साथ जुड़ने की कोशिश करेगा। बारह बजे मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग वे में, बहुत फनी वे में बताऊंगा जी डी पी जी एन पी कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे डिटेल में। और उसके अलावा भाई वॉरियर बैच है, जिन्होंने एनरोल नहीं करा एनरोल कराइए। Y one six eight code use करिए, thirty five percent discount application पे। Y one six eight code use करिए adda two four seven dot com पे। लाइव क्लासेस में जाकर मेरा बैच एनरोल करा लीजिए। मैं आपको ऑप्शन नहीं दे रहा, आप लोगों को मैंडेटरी कहना चाह रहा हूँ, आप प्लीज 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 अनिवार्य है कराइए। बैंकिंग का मैं बिल्कुल आपको फोबिया खत्म कर दूंगा, बिल्कुल फोबिया खत्म कर दूंगा। बैंकिंग चाहे आर्ट साइड हो चाहे साइंस साइड हो, कोई भी बच्चा हो। I hope so पसंद आया होगा सारी चीजें। Good bye, take care, all the best. अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, अपना और परिवार का जरूर ख्याल रखिए, ठीक है मेरे दोस्त। Good bye, take care, bye bye, all the best and hasta la vista.